दोस्तों, आज Uttar Pradesh power corporation limited means जो यूपीजेई का एग्ज़ाम होने वाला है electrical engineering diploma and BTech वालों के लिए, उससे रिलेटेड आज सेकंड चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसका नाम है डीसी सर्किट। इससे पहले मैंने फर्स्ट चैप्टर के तीन लेक्चर करा दिए हैं, जिनमें करीब हंड्रेड क्वेश्चन थे, प्लस उनको अच्छे से डिटेल्ड में समझा दिया है। अब सेकंड चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, इसका नाम है डीसी सर्किट। डीसी सर्किट से आप समझ सकते हैं कि इस चैप्टर में सर्किट से रिलेटेड ही होने वाला है। मीन्स जो भी हमारे सर्किट होते हैं, जैसे सीरीज सर्किट और पैरेलल सर्किट, उससे रिलेटेड ही क्वेश्चंस होंगे। तो अब फर्स्ट क्वेश्चन आता है, the current that always follows in one direction. आपको पता होगा कि जो करंट एक ही दिशा में बहता है, मीन्स फ्लो होता है, उस करंट को क्या कहते हैं। तो जो डायरेक्ट करंट होता है वो तो एक दिशा में ऐसे आता है, वो इस तरीके से चलता है ऐसे, और जो अल्टरनेटिंग करंट होता है वो कुछ इस तरीके से चलता है, इस तरीके से साइकिल्स में, तो इसको बोलते हैं एसी। और डीसी को, डीसी का फिगर ऐसे आता है, तो ये एक ही दिशा में चल रहा है, ये ऑल्टरनेट दिशा में चल रहा है ये एसी, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डीसी करंट, यानी option number A DC, option B AC current, C both, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the current supplied by a battery और डीसी जनरेटर, मीन्स जो बैटरी होती है, सेल होती है हमारी, और जो डीसी जनरेटर होते हैं वो कौन सा करंट सप्लाई करते हैं। तो मैं आपको बता दूं, बैटरी, सेल और DC generator direct current supply करते हैं हमेशा, ऑप्शन बी ठीक हो जाएगा यहाँ। तीसरा क्वेश्चन है, the direct current has, means जो डायरेक्ट करंट होता है डीसी, वो कैसा होता है। ऑप्शन ए कांस्टेंट मैग्नीट्यूड होता है, मीन्स उसकी जो मैग्नीट्यूड होते हैं वो कांस्टेंट होते हैं। जैसे मैग्नीट्यूड क्या है, जैसे एक वोल्ट, दो वोल्ट, तीन वोल्ट, चार वोल्ट, बारह वोल्ट। तो मैं आपको बता दूं, डीसी करंट को इसलिए कांस्टेंट बोला जाता है क्योंकि उसका मैग्नीट्यूड हमेशा कांस्टेंट रहता है, यानी बारह वोल्ट रहता है हमेशा, बारह वोल्ट। और जो तुम्हारा एसी होता है उसका मैग्नीट्यूड कभी 230 होता है, 110 पे भी यूज़ कर सकते हैं, मीन्स घटाते बढ़ाते रहते हैं उसको, यानी 11 केवी की लाइन है, छियासठ केवी की लाइन है, अलग-अलग मैग्नीट्यूड पे यूज़ किया जा सकता है एसी वाले को, यानी ऑल्टरनेटिंग करंट को। इसलिए डायरेक्ट करंट का जो मैग्नीट्यूड है वो हो जाता है कांस्टेंट। क्वेश्चन नंबर फोर है, the closed path followed by the direct current, यानी किसी करंट के द्वारा जो एक पाथ फॉलो, क्लोज्ड पाथ किसको बोलते हैं, जैसे कोई पाथ इस पॉइंट से स्टार्ट हुआ और इसी पॉइंट पे आके मिल जाए, इसको क्लोज्ड पाथ बोला जाता है, क्लोज्ड पाथ बोला जाता है। मीन्स ये सर्किट कहीं भी ब्रेक ना हो, कि ये सर्किट ऐसा ना हो कि जैसे कोई सर्किट है और मैंने ये सर्किट बना दिया, यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ तक गया और बीच में टूट के फिर वापस आ गया, कि ऐसा तो नहीं हो सकता कि सर्किट बीच में टूट रहा है, तो उसको क्लोज्ड सर्किट नहीं बोलेंगे जो सर्किट बीच में टूट जाता है। तो इसलिए the closed path followed by the direct current is called direct circuit, यानी DC circuit, direct current circuit. Fifth question है the DC current is always follows, जो डायरेक्ट करंट होता है वो किस दिशा में बहता है हमेशा। अब आपको पता होना चाहिए करंट हमेशा higher terminal to lower terminal, यानी पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ बहता है या positive terminal to negative terminal बहता है। मीन्स करंट कौन सी दिशा में बहता है, करंट किस दिशा में बहता है। इलेक्ट्रॉन्स तो चलते हैं हमेशा नेगेटिव टू पॉजिटिव टर्मिनल, जबकि जो करंट होता है वो हमेशा पॉजिटिव टू नेगेटिव टर्मिनल चलता है। तो इसका ऑप्शन बी ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है six, the load for a DC current is usually, जो डायरेक्ट सर्किट होते हैं यानी डीसी करंट की बात कर रहे हैं जो 12 वोल्ट वाला होता है। डीसी करंट होता क्या है? डीसी करंट जैसे तुम्हारी बैटरी है, सेल है, इनमें सब में डीसी करंट पाया जाता है। तो इसमें ज़्यादातर जो लोड होता है वो बेसिकली रेसिस्टेंस, रेसिस्टिव लोड होता है, यानी कं-, कंडक्टर तो गलत ऑप्शन है, कंडक्टर तो तार हो गया। कैपेसिटिव लोड और इंडक्टिव लोड होते हैं एसी में, यानी एसी में आर एल सी, एसी में पढ़ाई की जाती है रेसिस्टेंस, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस की, जबकि ओनली रेसिस्टेंस की बात करूं तो वो डीसी में, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा रेसिस्टिव। सेवंथ क्वेश्चन है the number of resistors are connected in series, means जो रेसिस्टर है वो कनेक्टेड है सीरीज में, मीन्स ये एक रेसिस्टर, दूसरा रेसिस्टर, तीसरा रेसिस्टर, यानी कोई रेसिस्टर सीरीज में कनेक्टेड हैं। If the same current flows through the through through there are how many path followed by the current. भाई देखिए ये जो सीरीज होता है, सीरीज में करंट हमेशा कांस्टेंट रहता है, सीरीज में करंट हमेशा कांस्टेंट रहता है, तो करंट के द्वारा जब सीरीज में रेसिस्टेंस लगे हैं तो पाथ तो एक ही पाथ फॉलोड किया जाएगा। तो आप देख के इसका ऑप्शन बता सकते हैं कि ऑप्शन क्या होने वाला है, सोच लीजिए और इसको लगाइए अच्छे से, ऑप्शन क्या होगा। तो ऑप्शन हो जाएगा इसका वन पाथ, यानी कि एक ही पाथ फॉलो किया जाता है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा वन, वन। नेक्स्ट है एट्थ, इन सीरीज सर्किट, जो सीरीज सर्किट होते हैं, द सीरीज सर्किट होते क्या हैं, जिनमें रेजिस्टेंस सीरीज में लगे हुए हैं, और पैरेलल सर्किट जिनमें पैरेलल लगे हुए हैं। In series circuit the sum of total resistances is equal to, जो टोटल रेसिस्टेंस होते हैं, जैसे कि मैं बताऊं, यानी कि एक रेसिस्टर, दो रेसिस्टर, अब ये दो रेसिस्टर पाँच पाँच ओम के हैं, दोनों की यूनिट पाँच ओम है। अगर इनको ऐड कर देंगे सीरीज में तो R one plus R two, R one plus R two कितने हो गए, इक्वल्स टू टेन।
तो इन दोनों का सम आर वन और are to, are one ये है, are to ये है, इन दोनों का सम किसके बराबर है? इसके बराबर, दस के बराबर। तो ये ऑप्शन, ये क्वेश्चन यही तो पूछ रहा है कि जो टोटल रेसिस्टर होता है उसका सम किसके बराबर होता है। तो टोटल का जो सम होता है हमेशा वो इंडिविजुअल रेसिस्टेंस के बराबर होता है। तो एट्थ का ऑप्शन क्या हो जाएगा? A, the sum of individual resistance. ठीक है, the sum of individual resistance, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ठीक, sum of individual resistance. Next है in series circuit the total resistance is, जो सीरीज सर्किट होते हैं उनमें टोटल रेसिस्टेंस जो होता है वो किसके बराबर होता है? Greater than individual resistance. Individual resistance मैं आपको बता दूं, इंडिविजुअल मीन्स प्रत्येक, प्रत्येक के बराबर, या lesser than individual resistance. The series circuit the total resistance. अब मैं बताऊं इंडिविजुअल रेसिस्टेंस किसको बोलेंगे, जैसे कि मैं लिख दूं ये तीन चार रेसिस्टेंस हैं, यानी दो और एक तीन, तीन रेसिस्टेंस है, इसकी पाँच ओम, इसकी दो ओम, इसकी चार ओम, यानी ये ओम्स के हैं, ये पाँच ओम का है, ये दो ओम का है, ये चार ओम का है। तो प्रत्येक यानी इंडिविजुअल में अलग अलग, इंडिविजुअल में होता है अलग अलग, ये इंडिविजुअल पाँच ओम है, ये इंडिविजुअल दो ओम है, इंडिविजुअल चार ओम है। और टोटल रेसिस्टेंस निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच प्लस दो प्लस चार, यानी नौ ओम टोटल हो गया ना। और इंडिविजुअल रेसिस्टेंस की बात करेंगे तो एक पाँच ओम का है, एक दो ओम का है, एक चार ओम का है। तो जो सिंगल रेसिस्टेंस होगा वो तो छोटा ही होगा ना सम के, सम से तो छोटा ही होगा अक्सर जो इंडिविजुअल रेसिस्टेंस होगा, आप सोच सकते हैं इसको, इंडिविजुअल रेसिस्टेंस हमेशा कम रहता है, तो इसलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, greater than individual resistance. The sum क्या होता है, टोटल रेसिस्टेंस जो होता है ग्रेटर देन इंडिविजुअल रेसिस्टेंस, तो ऑप्शन हो जाएगा यही ए, ए ठीक हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट ऑप्शन है, पहले मैं इसको इरेज कर लेता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if voltage across each resistor, means जो रेसिस्टर लगे हुए हैं प्रत्येक रेसिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज सेम है। अब वोल्टेज किसके केस में सेम रहता है, जब भी आप पैरेलल सर्किट करते हैं, यानी इस तरीके का सर्किट यूज़ करते हैं कि जैसे मैं ये बना दूं, ये एक रेसिस्टर है और ये दूसरा रेसिस्टर इसके पैरेलल में लगा हुआ है, ये आर वन और ये are to, यानी पैरेलल सर्किट है ये। या जब दो रेसिस्टर पैरेलल में लगे हुए हों तो उसको बोलते हैं पैरेलल सर्किट। तो इसके केस में जो करंट आ रहा था आई, आई अब दो भागों में डिवाइड हो जाएगा, एक इधर चला जाएगा, एक इधर चला जाएगा, यानी I one इधर चला जाएगा, आई टू इधर चला जाएगा। मीन्स पैरेलल सर्किट में करंट डिवाइड होता है, करंट डिवाइड होता है, वोल्टेज कांस्टेंट रहता है। जबकि सीरीज सर्किट की बात करें तो वहाँ जो है तुम्हारा करंट कांस्टेंट रहता है और वोल्टेज डिवाइड होता है। ये याद रखने वाली बात है।
ये नोट्स में नोट कर लेना, दोबारा बता ही देता हूँ कि जो तुम्हारे पैरेलल सर्किट होते हैं उनमें जो तुम्हारा वोल्टेज कांस्टेंट रहता है, करंट डिवाइड होता है, जबकि अगर सीरीज सर्किट की बात करें वहाँ तुम्हारा करंट कांस्टेंट रहता है, वोल्टेज डिवाइड होता है। तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? पैरेलल सर्किट। भाई किसकी बात कर रहा है? वोल्टेज सेम की बात कर रहा है ना, वोल्टेज कांस्टेंट कहाँ होता है? पैरेलल सर्किट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the reciprocal of total resistance is equal to the sum of individual resistance. अगर पैरेलल में बात करें in the sum of individual resistance, मानी प्रत्येक रेसिस्टेंस के सम के बराबर होता है, किसके बराबर होता है? क्वेश्चन देखिए, बोल रहा है पहले रेसिप्रोकल की बात कर रहा है तो सबसे पहले आपको समझ जाना चाहिए कि रेसिप्रोकल की बात कर रहा है तो पैरेलल का फॉर्मूला है, यानी इस तरीके से बात कर रहा है वो one upon R T equal to one upon R one plus one upon R two. ये, ये फॉर्मूला कहाँ यूज होता है? ये पैरेलल में यूज होता है ना हमेशा। तो आपको रेसिप्रोकल वर्ड आते ही समझ जाना ये पैरेलल सर्किट की बात कर रहा है। दूसरा, अब वो पूछ रहा है the reciprocal of total resistance is equal to sum of individual resistances, यानी बराबर होता है इंडिविजुअल रेसिस्टेंस के सम के। इंडिविजुअल में प्रत्येक रेसिस्टेंस के बरा-, सम के बराबर होता है। सम कैसे? यानी चार रेसिस्टर लगे हुए हैं किसी सर्किट में, उन सब का सीरीज, सीरीज का है तो सीरीज लॉ लगा दो, पैरेलल का तो पैरेलल लगा के निकाल दो। मैं निकलना भी सिखा दूँगा आपको जब ऑप्शन क्वेश्चन आएगा तो। ट्वेल्थ है, in case of parallel equivalent resistance, यानी पैरेलल सर्किट के इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस की बात कर रहा है इज। हाँ, अब मैं आपको एक सर्किट बना के दिखा देता हूँ। जैसे कि ये सर्किट है, ये इधर से करंट आया, अब इसमें तीन रेसिस्टर लगे हुए, दो लगा देते हैं पहले, दो का कर लेते हैं। अब ये दो रेसिस्टर लगे रहे हैं, एक ऊपर वाला जो है आर वन उसकी वैल्यू है पाँच ओम और नीचे वाले की भी वैल्यू है पाँच ओम, यानी पाँच पाँच ओम के दो रेसिस्टर लगे हुए हैं। अब इसका हम वो निकालते हैं रेसिस्टेंस वैल्यू, तो one upon R T, one upon R T equals to one upon five plus one upon five, तो ये हो जाएँगे तुम्हारे ट्वेंटी फाइव अपॉन टेन। यहाँ से सॉल्व हो गए ट्वेंटी फाइव अपॉन टेन हो जाएगा, और टेन से जब ट्वेंटी फाइव जाएगा तो टू पॉइंट फाइव टाइम जाएगा, टू पॉइंट फाइव टाइम जाएगा। तो आपने देखा होगा एक आर वन की वैल्यू फाइव थी और R one two R two की वैल्यू भी पाँच ओम थी, लेकिन एक ही रेसिस्टर से कम वैल्यू आई पैरेलल के केस में, यानी सम की, तो इंडिविजुअल रेसिस्टेंस का जो सम है उसकी वैल्यू लेसर आई। और अगर सीरीज वाला केस होता तो पाँच प्लस पाँच दस ओम आती। तो ये कहते हैं कि जो पैरेलल सर्किट होता है उसमें सम ऑफ इंडिविजुअल रेसिस्टेंस की वैल्यू लेसर होती है एक इंडिविजुअल रेसिस्टेंस से, यानी एक ही एक रेसिस्टेंस से कंपेयर करें तो उसकी वैल्यू भी कम होती है।
तो इसका ऑप्शन कौन सा ठीक हो जाएगा, यहाँ से सेंस लगाओ। क्वेश्चन कह रहा है in case of parallel equivalent resistance is then two individual resistances, यानी जो रेसिस्टेंसेस हैं वो लेसर होते हैं, लेसर इंडिविजुअल रेसिस्टेंसेस किससे, अब क्वेश्चन पूछ रहा है ग्रेटर होते हैं ना, अभी मैंने आपको करके दिखाया, यानी जो 2.5 ओम आया था वो 5 ओम उससे बड़ा है, यहाँ का भी 5 ओम उससे बड़ा है, इसलिए वो क्या होते हैं, ग्रेटर होते हैं। इंडिविजुअल की बात कर रहा है तो इंडिविजुअल में एक रेसिस्टेंस की बात कर रहा है, यानी सर्किट का एक रेसिस्टेंस भी सम से बड़ा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18, the sum of individual resistance is, अब दोबारा से वही क्वेश्चन आया है, sum of individual resistance is lesser than individual resistance, फिर से वही ऑप्शन है, ऑप्शन तो फिर से वही है, लेसर देन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदहवा, in series and parallel circuit, अगर सीरीज और पैरेलल सर्किट की बात करें तो total power dissipated in the circuit, यानी सर्किट में जो पावर प्रक्षेपित यानी डिसिपेट हो रही है, सप्लाई हो रही है, डिसिपेट हो रही है, यानी हीट की फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा है circuit, is equal to the sum of power dissipated in the, in the क्या होगा इसका ऑप्शन। पहले आप क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन बोल रहा है कि सीरीज सर्किट ले लो या पैरेलल सर्किट ले लो, उनमें जो पावर हीट की फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है, जो एक्टिव पावर है वो रेसिस्टर एक्टिव पावर कंजप्शन करता है ना, तो वो हीट की फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा है, वो क्या होगा, इक्वल्स टू किसके होगा, प्रत्येक रेसिस्टेंस के बराबर होगा या डिफरेंट रेसिस्टेंसेस के बराबर होगा। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा इंडिविजुअल रेसिस्टेंस, मीन्स प्रत्येक रेसिस्टेंस में बराबर होती है। पंद्रहवा है when the cell is delivering no current, जब सेल करंट डिलीवर नहीं कर रहा है तो वो कैसा माना जाता है। मान लीजिए सेल है, मान लीजिए कोई सेल है, इसका ये प्लस है ये माइनस है, जब तक ये है और ये है, यहाँ मैं एक बल्ब कनेक्ट कर दूँ, ये कोई बल्ब है, ठीक है। अब जब तक इसका सर्किट कनेक्ट ही नहीं है, यानी कि सर्किट कनेक्ट ही नहीं है, तो इसको क्या बोला जाएगा, ओपन सर्किट। सर्किट खुल रहा है ना, ओपन मीन्स खुला हुआ है, यानी चालू नहीं है बल्ब। जैसे ही सर्किट को मैं यहाँ लगाऊंगा, यहाँ लगाऊंगा, तो ये क्या हो जाएगा, short, short circuit. Short circuit का कभी भी ये मत समझना कि टूटा हुआ सर्किट, शॉर्ट सर्किट होता है चालू सर्किट, यानी जुड़ा हुआ, जुड़ गया ना वो सर्किट, तो इसलिए उसको शॉर्ट सर्किट बोला गया। अगर ये सर्किट चालू नहीं होता, ओपन, ओपन बोला जाता है, यानी चालू ही नहीं है तो ओपन सर्किट है। तो when the cell is delivering no current, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ओपन सर्किट, यानी सर्किट ओपन है, खुला हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, when the cell is delivering no current, cell deliver current नहीं कर रहा है, then potential difference across the terminal of the cell is equal to. जब सेल डिलीवर करंट नहीं कर रहा है तो उसका जो पोटेंशियल है, ईएमएफ है उस सेल का, वो किसके बराबर होता, पोटेंशियल डिफरेंस किसके बराबर हो जाएगा, तो ईएमएफ के बराबर हो जाएगा। उसका सेल का जो पोटेंशियल है वी है, ईएमएफ के बराबर रहता है। जैसे ही सेल करंट डिलीवर करने लगता है तो वो लेस हो जाता है। When the resistance R is connected, R resistance connect कर दिए तो सेल पे, अब ये सेल है, मैंने आपको ऑप्शन देके बताया था, ये सेल है और सेल पे एक रेसिस्टेंस कनेक्टेड कर दिए यहाँ, तो ये सेल क्या हो गया, शॉर्ट सर्किट हो गया ना, चालू हो गया सेल। अब शॉर्ट सर्किट हो गया तो लोड पड़ा सेल पे, अब लोड पड़ने के कारण उसका जो वोल्टेज है वो थोड़ा कम हो जाएगा। तो इसमें जो है connected across the cell, the current flowing in the circuit, this is current cause, किसके कारण होगा। अब जो करंट फ्लो हो रहा है, वोल्टेज ड्रॉप क्या होता है, जब रेसिस्टेंस लग रहा है तो resistance into current, V equals to I R होता है ना वोल्टेज ड्रॉप, यही तो होता है voltage drop, V equals to I into R. यानी हमने वोल्टेज दिया किसी भी रेसिस्टेंस में या तार में, तार का भी तो कुछ रेसिस्टेंस होता है, करंट फ्लो हुआ, रेसिस्टेंस तार का था, तो इनकी आपस में लड़ाई हुई, तो उसी को तो वोल्टेज ड्रॉप बोला गया, तो वोल्टेज ड्रॉप के कारण ही होता है। तो इसका ऑप्शन ये ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when current flowing in the circuit this is cause a voltage drop across. बोल रहा है जो करंट सर्किट में फ्लो हो रहा है इसके कारण वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है अक्रॉस, किसके कहाँ होगा वोल्टेज ड्रॉप, किसके कारण होगा और कहाँ होगा। अब इस ऑप-, इसका ऑप्शन हो जाएगा इंटरनल रेसिस्टेंस, यानी कि जो सेल है उसका भी कुछ अपना रेसिस्टेंस होता है, यानी जो बैटरी देखते हो ना आप, उसकी जो पत्ती होती है उनका कुछ रेसिस्टेंस होता है ना, जहाँ से वो करंट फ्लो कराती है, तो उसके इंटरनल रेसिस्टेंस के कारण भी कुछ वोल्टेज ड्रॉप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when R is connected, यानी R for resistance, resistance is connected across the cell, जब सेल में कोई रेसिस्टेंस कनेक्टेड है then current flows in the circuit, कैसा होता है? जब भाई सेल में कोई रेसिस्टेंस कनेक्ट कर दिए, रेसिस्टेंस लोड कनेक्ट कर दिए तो करंट फ्लो होगा, तब क्या होगा, टर्मिनल वोल्टेज लेस रह जाएगा ईएमएफ से या टर्मिनल वोल्टेज ज़्यादा हो जाएगा ईएमएफ से, कैसा हो जाएगा? अब आपको पता होना चाहिए टर्मिनल वोल्टेज जो है ईएमएफ से छोटा हो रह जाता है उस समय। जब किसी बैटरी पे लोड कनेक्ट नहीं होता, फुल चार्ज होती है, तब टर्मिनल वोल्टेज और ईएमएफ दोनों बराबर होते हैं, यानी ईएमएफ यानी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, यानी जो वी होता है टर्मिनल वोल्टेज और ईएमएफ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ये दोनों बराबर होते हैं जब लोड ना हो। जैसे ही लोड लगा ये वी जो है वो लेसर हो जाता है, किससे, ईएमएफ से, छोटा रह जाता है, यानी कि खर्चा होने लगा ना, तो इसलिए वी छोटा रह जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Formula of internal resistance of cell, internal resistance of cell का फॉर्मूला आप देखिए कौन सा होगा, R equals to E minus V upon I, क्या कौन सा होगा, या R equals to E minus V upon V into R. तो अगर ये पहला वाला जो फॉर्मूला है इसको मैं I equals to V upon R लिख दूँ, देखिए R equals to E minus V, E minus V, और ये नीचे जो आई है इसको I equals to V upon R होता है ना, वी अपॉन आर यहाँ लिख दूँ और तो ये आर को मैं साइड में ले जाऊँगा तो ये यही तो फॉर्मूला बन जाएगा, ये वाला, ये वाला, तो इसके ऑप्शन हो जाएंगे दोनों ठीक, ये इसके दोनों ऑप्शन ठीक हो जाएंगे। तो ऑप्शन ए भी ठीक है, ऑप्शन बी भी ठीक है, बस उसने सेकंड ऑप्शन में क्या करा है उसकी वैल्यू पुट कर दिया है वो, तो ऑप्शन दोनों ठीक हो जाएंगे। इक्कीसवां क्वेश्चन है, to measure the value of unknown resistance, यानी कि किसी भी सर्किट में अननोन रेसिस्टेंस की वैल्यू को मेजर करने के लिए कौन सी ब्रिज का यूज़ किया जाता है, तो वो आपको पता ही है व्हीटस्टोन ब्रिज होती है। व्हीटस्टोन ब्रिज क्या होती है, उसमें चार रेसिस्टेंस लगे हुए होते हैं, गैल्वेनोमीटर होता है बीच में। तो चार रेसिस्टेंस में दो उनकी वैल्यू तो हमें पता होती है, दो रेसिस्टेंस की, एक होता है आपका वेरिएबल रेसिस्टेंस जो होता है रियोस्टेट, और तीसरा चौथा होता है आपका अननोन रेसिस्टेंस। अननोन रेसिस्टेंस कौन सा होगा, जिसकी वैल्यू हमें पता करना है। अब क्वेश्चन आता है the Wheatstone bridge contains how many resistances, तो आपको मैंने अभी बताया था चार रेसिस्टेंस कनेक्ट करके रखती है, इस तरीके से होती है ना व्हीटस्टोन ब्रिज कुछ, ये और ये, यानी इसमें चार रेसिस्टर कनेक्ट होते हैं, बीच में एक गैल्वेनोमीटर लगा हुआ होता है और ऐसे तार निकले हुए होते हैं। ये होती है आपकी व्हीटस्टोन ब्रिज। नेक्स्ट है तो Wheatstone bridge, the Wheatstone bridge has how many known resistance. मैंने आपको बताया था कि जो नॉन यानी जिनकी वैल्यू उसे पता है उसको नॉन यानी नॉन मिस जानना, तो वो होते हैं दो रेसिस्टेंसेस नॉन होते हैं। व्हीटस्टोन नेक्स्ट है twenty four, Wheatstone bridge is how many variable resistance. Variable resistance एक होता है और ये इसकी जगह पे हम रियोस्टेट लगा देते हैं, जिसकी वैल्यू मीन्स कभी एक ओम कर दिए, कभी दो ओम कर दिए, कभी तीन, यानी घटा बढ़ा सकते हैं, उसको वेरिएबल रेसिस्टेंस बोला जाएगा। और वेरिएबल रेसिस्टेंस का सिंबल हमेशा ऐसे करके और एक तीर लगा हुआ होता है, ये सिंबल होता है वेरिएबल रेसिस्टेंस का, जबकि नॉर्मल रेसिस्टेंस का सिंबल ये होता है। वेरिएबल समझ जाओ, जहाँ तीर लग रहा हो ना, एरो लग रहा हो रेसिस्टेंस का सिंबल बना के, वहाँ वो होता है वेरिएबल रेसिस्टेंस। नेक्स्ट है in Wheatstone bridge the product of opposite arms, जो अपोजिट आर्म्स होती हैं, यानी कि अब मैं दोबारा से व्हीटस्टोन ब्रिज ड्रॉ करता हूँ एक अच्छे से, यानी ये हो गया, ये हो गए और ये हो गए और एक ये हो गए, ये व्हीटस्टोन ब्रिज बन गई है, इसके चार पॉइंट हैं। तो अगर इसकी और इसकी गुणा करी जाए और इसकी और इसकी गुणा करी जाए तो इनका जो रेसिस्टेंसेस है वो बराबर होता है, यानी दो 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 की आपस में मल्टीप्लाई कर दी जाए तो इनका जो प्रोडक्ट ऑफ अपोजिट आर्म्स है वो बराबर बैठता है। तो इसका ऑप्शन कौन सा ठीक हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव का ए।
Option A product of opposite arms, आमने सामने की भुजाओं का जो गुणा होती है वो बराबर होती है। The algebraic sum of the algebraic sum of current meeting at any junction in an electrical circuit. किसी भी जंक्शन पे इलेक्ट्रिकल सर्किट में जो एल्जेब्रिक सम होता है करंट का, समझ गए ना आप इस डेफिनेशन को पढ़ के क्या बोल रहा है, किरचॉफ्स का फर्स्ट लॉ, यानी किरचॉफ्स करंट लॉ ने यही तो बोला था, the algebraic sum of current at any junction meeting at any junction in electrical circuit zero होता है। किरचॉफ्स यही तो बोलता है। अगला है question KCL. KCL is also known as, KCL को किस नाम से जाना जाता है? तो केसीएल को जंक्शन लॉ के नाम से जाना जाता है, क्योंकि जंक्शन की बात करता है ना केसीएल। अट्ठाईसवां है, a junction is that point in an electrical circuit where how many circuit elements meet. Junction किस पॉइंट को बोला जाता है किसी इलेक्ट्रिकल सर्किट में जहां तीन या तीन से अधिक, अधिक एलिमेंट मिलते हों, जैसे कि एक, एक रेसिस्टर ये रहा, एक रेसिस्टर ये रहा, दूसरा रेसिस्टर ये रहा और तीसरा यहाँ मिल जाए, तो इसको जंक्शन बोला जाता है, यानी एक या एक से अधिक एलिमेंट जहाँ मिलते हों, और जहाँ दो या दो से अधिक एलिमेंट मिलते हों उसको बोला जाता है नोड। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा थ्री और more element is meet at any point, that is also known as क्या, जंक्शन। नेक्स्ट, नेक्स्ट ऑप्शन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, according law of conservation of charge free electrons can non accumulate. आपको कंजर्वेशन लॉ पता हो तो मैं आपको बताऊं, energy never be create never be destroyed. में सर्किट में जो एनर्जी फ्लो करी जाती है पोटेंशियल एनर्जी, वो जो है सिर्फ धक्का लगाती है इलेक्ट्रॉन्स पे, लेकिन खुद ख़त्म नहीं होती है, सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स को धकेलने का काम करती है। तो ये पूछ रहा है एक्यूमुलेट होती है, एक्यूमुलेट में रुक जाती है किसी स्थान पे? जी नहीं रुकती, वो भागती रहती है सर्किट में, ना कभी पैदा की जा सकती ना ख़त्म होती, नॉन एक्यूमुलेट। तीसवा क्वेश्चन है, KCL is true, KCL सत्य है because electric current is merely the flow of, अब इलेक्ट्रिक करंट होता है फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी इलेक्ट्रॉन भाग रहे हैं किसी सर्किट में फ्री, फ्री क्यों बोला? क्योंकि वो भाग रहे हैं, भागते हुए इलेक्ट्रॉन्स को फ्री इलेक्ट्रॉन्स बोला जाएगा, फ्री इलेक्ट्रॉन्स। विच लॉ, इकतीसवां क्वेश्चन है, which law of Kirchhoff's is relates with EMF and voltage. देखिए किरचॉफ का कौन सा लॉ वोल्टेज और ईएमएफ से रिलेट करता है। अब आपको समझ जाना चाहिए कि किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ की ही बात करेगा जब इसकी बात कर रहा है, केसीएल तो करंट से रिलेट करता है ना। बत्तीसवां है, the algebraic, the algebraic of an EMF and voltage drop in an resistor is equal to zero. अब केसीएल क्या बोलता था, the sum of electromotive forces and voltage drop is equal to, यानी ईएमएफ और वोल्टेज ड्रॉप, यानी ईएमएफ EMF plus IR, इनका जो सम है वो बराबर होता है किसके, जीरो के, यानी electromotive force plus voltage drop का सम जीरो के बराबर होता है। यही तो किरचॉफ्स बोलता है, किरचॉफ्स और क्या बोलता है, किरचॉफ्स यही बोलता है जीरो के बराबर होता है। तो उस लॉ को किस नाम से जाना जाता है? अब ये तो उसने बता दिया कि ये चीज़ होती है इसमें, अब इस लॉ को किस नाम से जाना जाता है तो आपको पता होना चाहिए। उस लॉ को हम जानते हैं किस नाम से, लूप लॉ के नाम से, लूप लॉ, यानी किरचॉफ्स का जो वोल्टेज लॉ है ना केवीएल, उसको अन्य नाम लूप लॉ के नाम से जाना जाता है। तैंतीसवां क्वेश्चन है, after going around the circuit, जैसे ही ये सर्किट है, यहाँ से बैटरी स्टार्ट हुई, यहाँ से चला, यहाँ आके ख़त्म हो गया ये सर्किट, यानी जैसे ही सर्किट में यहाँ से यहाँ तक जाते हैं जाते हैं तो there is no increase और डिक्रीज इन पोटेंशियल। मीन्स जैसे पाँच वोल्ट स्टार्ट हुआ तो पाँच ही वोल्ट तो रहेगा, ऐसा तो नहीं है कि पाँच वोल्ट चला और दो वोल्ट वापस आया, जितना पोटेंशियल जाएगा उतना ही वापस आएगा। तो this means the voltage, the algebraic sum of voltage drop in the resistance must be, क्या हो सकता है तैंतीसवें का आंसर जीरो। यानी अभी समझाया है कि केवीएल क्या कहता है, केवीएल ने यही तो बोला जितना जाएगा उतना ही वापस आएगा। चौंतीसवां क्वेश्चन है, the net change in energy of charge, यानी चार्ज की जो एनर्जी है उसमें चेंज होता है after completing the closed path, after completing the closed path is called zero. KVL बोल क्या बोलता है, energy never be create never be destroyed. इसलिए कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि किरचॉफ्स का कौन सा लॉ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी को फॉलो करता है, तो वो लॉ है किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। नेक्स्ट है केवीएल इज बेस्ड ऑन, अब मैंने जो बताया था वो आ गया ना, केवीएल किस पे बेस्ड है, किरचॉफ्स का voltage law conservation of energy पे बेस्ड है। चार्ज पे कौन सा है, के, KCL, Kirchhoff's current law charge की बात करता है। अब वो रिलेट कर सकते हो आप, चार्ज करंट क्या होता है, करंट फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, यानी चार्ज का फ्लो कराना होता है, इसलिए चार्ज से रिलेटेड, रिलेट करता है किरचॉफ्स का करंट लॉ। और वोल्टेज एनर्जी की बात करता है, वोल्टेज क्या होता है, एनर्जी तो होती है एक, तो इस किरचॉफ्स का वोल्टेज लॉ एनर्जी से रिलेट करता है, रिलेट कर सकते हो आप। छत्तीसवां क्वेश्चन है, which law of Kirchhoff's relate to in the circuit, relate to in the circuit, flow of electrons, flow of ions, यानी फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन से ही तो रिलेट करता है केसीएल, किरचॉफ का करंट लॉ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, we are going in the circuit lower potential to higher potential. Lower potential बोलते हैं हमेशा नेगेटिव को और हायर पोटेंशियल बोलते हैं हमेशा पॉजिटिव को। यानी बोल रहा है नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाते हैं तब हम सर्किट में क्या लेते हैं, तो आपको समझ जाना चाहिए राइज ही हो रहा है ना, छोटे से बड़े की तरफ बढ़ रहे हैं तो राइज हो रहा है, यानी राइज इन पोटेंशियल। जब बड़े से छोटे की तरफ आते हैं तो फॉल इन पोटेंशियल लेते हैं।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है when we go in the circuit in a resistor, अगर किसी सर्किट में रेसिस्टर की बात हो, यानी नॉर्मल किसी तार में लोअर टू हायर जा रहे हैं तो प्लस क्या लेंगे, राइज इन पोटेंशियल। जबकि रेसिस्टर पे जहाँ भी सर्किट में रेसिस्टर लगा हुआ होगा वहाँ उल्टा हो जाता है, यानी जब लोअर टू हायर पोटेंशियल जाएँगे तब फॉल इन पोटेंशियल होता है, और जब हायर टू लोअर जाएँगे तब राइज इन पोटेंशियल होता है। तो क्वेश्चन क्या है, going to opposite the direction of current then we take, कौन सा लेंगे, तो इसमें हो जाएगा राइज इन पोटेंशियल, अपोजिट जा रहे हैं ना डायरेक्शन के, करंट की डायरेक्शन के। उनतालीसवां क्वेश्चन है, in the resistor solving with the same direction of current, किसी रेसिस्टर में same direction of current, current की सेम दिशा में जा रहे हैं तो हम कौन सी, कौन सी डायरेक्शन लेंगे। अगर करंट के जिस दिशा में करंट चल रहा है और उसी दिशा में हम सर्किट को सॉल्व करने लगे तो हम डायरेक्शन क्या लेंगे सर्किट की, तो हमें तब सर लेना पड़ेगा fall in potential. Fall in potential, fall in potential क्यों लेना पड़ेगा, क्योंकि हम lower potential to higher potential की तरफ जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स के अपोजिट, क्योंकि करंट हमेशा चलता है हायर पोटेंशियल लोअर पोटेंशियल, समझे। करंट के कारण हमें ये फॉल इन पोटेंशियल लेना पड़ता है। आपको ये पता होना चाहिए करंट किस दिशा से कौन सी दिशा में चलता है। करंट हमेशा चलता है तुम्हारा प्लस से माइनस की तरफ, यानी हायर से लोअर की तरफ। इलेक्ट्रॉन्स किस दिशा में चलते हैं, इलेक्ट्रॉन्स हमेशा प्लस से प्लस की तरफ चलते हैं, माइनस से प्लस की तरफ भागते हैं, यानी छोटे से बड़े की तरफ भागते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है EMF. EMF of the ordinary cell, ordinary जो सेल होती है यानी छोटी सी जो सेल होती है उसका ईएमएफ डेढ़ वोल्ट के आसपास होता है, 1.5 वोल्ट। इकतालीसवां क्वेश्चन है, an ordinary cell can deliver, जो ऑर्डिनरी सेल है जिसका ईएमएफ 1.5 वोल्ट है वो कितना करंट डिलीवर कर सकती है, तो उसका करंट होता है वन बटा आठ, यानी एक बटे आठ एम्पेयर। बयालीसवां क्वेश्चन है, the combination of number of cell is called, यानी बहुत सारी सेल्स को एक जगह कंबाइंड कर दिया जाए, दो या तीन या चार या दस बीस सेल को एक जगह कंबाइंड कर दिया जाए, एक ग्रुप बना दिया जाए, तो उस कॉम्बाइनेशन को किस नाम से जाना जाता है, तो आपको पता ही होगा उस कॉम्बाइनेशन को बैटरी बोला जाता है। यानी आपके घर में जो बैटरा रखा हुआ है उसमें बहुत सारी छोटी-छोटी सेल्स लगी हुई हैं और उन सेल्स को एक डब्बे में पैक कर दिया है कंबाइंड करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when the voltage requirement is more, जब हमें वोल्टेज की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है तब हम सेल्स को किस ग्रुपिंग में कनेक्ट करते हैं। देखिए ग्रुपिंग ऑफ सेल्स होती हैं तीन प्रकार की, पहली होती है सीरीज ग्रुपिंग, तीसरी होती है, दूसरी होती है पैरेलल ग्रुपिंग और तीसरी होती है एक कॉम्प्लेक्स, यानी सीरीज और पैरेलल का एक कॉम्बिनेशन बना देते हैं। तो हमें वोल्टेज ज़्यादा लेने के लिए सेल्स को किस ग्रुपिंग में कनेक्ट करना चाहिए, तो मैं आपको बता दूँ हमेशा सीरीज ग्रुपिंग में वोल्टेज ज़्यादा होता है, क्योंकि सीरीज के केस में जो है वोल्टेज जो है डिवाइड होता है।
वोल्टेज डिवाइड होता है और करंट हमेशा कांस्टेंट रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है when current requirement is more. अब दूसरा क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन में तो वोल्टेज की रिक्वायरमेंट ज़्यादा थी, अब यहाँ करंट की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है। अगर करंट की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होगी तो हमें सेल्स को पैरेलल में कनेक्ट करना चाहिए हमेशा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एस एस सी जेई में आ रखा है सन 2016 या 17 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in order to get maximum current, यानी ज़्यादा करंट पाने के लिए एक्सटर्नल और इंटरनल रेसिस्टेंस ऑफ कैसा रहना चाहिए। यानी सेल्स में इंटरनल रेसिस्टेंस तो वो हो गया जो उसका खुद का रेसिस्टेंस है, और एक्सटर्नल हो गया जो लोड है, लोड है। तो पैंतालीसवां जो क्वेश्चन है उसका ऑप्शन हो जाएगा बी, यानी जो एक्सटर्नल रेसिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा होना चाहिए अगर हमें मैक्सिमम करंट की डिमांड है तो external resistance is very high in series grouping. छियालीसवां क्वेश्चन है, in case of parallel grouping, अगर पैरेलल ग्रुपिंग की बात करें तो मैक्सिमम करंट पाने के लिए, मैक्सिमम करंट पाने के लिए हमें क्या करना होगा, एक्सटर्नल रेसिस्टेंस को कैसा रखना होगा, एक्सटर्नल रेसिस्टेंस को यहाँ लो रखना होगा पैरेलल ग्रुपिंग में। सीरीज और पैरेलल के सर्किट आपको बनाने आती हैं, वैसी सेल को कनेक्ट किया जाता है। सैंतालीसवां क्वेश्चन है, which grouping of cells has advantages of series and parallel. मैंने आपको बताया था कि एक सीरीज होता है, एक पैरेलल होता है, एक उनका कॉम्बिनेशन होता है जिसको बोला जाता है कॉम्प्लेक्स या मिक्स्ड ग्रुपिंग, तो उसको बोलते हैं सीरीज पैरेलल ग्रुपिंग, यानी दोनों की क्वालिटी रखे, सीरीज की भी रखे और पैरेलल की भी रखे। लास्ट है, इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है, in order to get, in order to get maximum current in mixed grouping, यानी मिक्स्ड ग्रुपिंग है, देखिए सर्किट ऐसे सीरीज में भी लगे हुए हैं और आगे जाके पैरेलल में भी, ये कौन सा सर्किट कहलाएगा, ये कौन सा सर्किट कहलाएगा, ये एक मिक्स्ड ग्रुपिंग यानी सीरीज भी है पैरेलल भी है इसी सर्किट के अंदर। तो ऐसे सर्किट में करंट की क्वांटिटी ज़्यादा पाने के लिए, करंट पाने के लिए, अच्छा खासा करंट पाने के लिए इंटरनल और एक्सटर्नल रेसिस्टेंस को बराबर रखा जाता है, इक्वल टू इंटरनल रेसिस्टेंस, यानी एक्सटर्नल रेसिस्टेंस को इंटरनल रेसिस्टेंस के बराबर रखा जाता है। तो इस चैप्टर में इतने ही क्वेश्चन थे। अब ये चैप्टर हो जाता है लास्ट, और जो सेकंड चैप्टर था हमारा V.K Mehta से, अ, डीसी सर्किट, इसके 48 क्वेश्चन बनाए थे मैंने, लास्ट हो गए, और भी क्वेश्चन लेकर आऊँगा। फिलहाल इन क्वेश्चनों का स्टडी करिए। अरे बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, यूपीपीसीएल हो, एसएससी हो, कोई भी एग्जाम हो, इंजीनियरिंग से रिलेटेड सब एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल क्वेश्चन है। अगर आपको इन क्वेश्चंस का पीडीएफ चाहिए तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर 8279512177, बयासी उनासी इक्यावन इक्कीस सतहत्तर, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाऊंगा जिसका लिंक मैं वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया करूंगा। अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए मुझसे, या मुझसे बात करना है, या मुझसे पीडीएफ लेना है इन्हीं क्वेश्चंस का, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो मुझे मैसेज कर सकते हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पे। Thank you so much for watching this video. और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो कर ही दें, ताकि जो मैं वीडियो बनाऊं उसका लिंक आपके पास पहुंच सके। Thank you so much for this video.